मेरे बाई जिस धमाकेदार मैच का आपको इंतजार था IPL का वो मैच आ गया मेरे बाई IPL का उन्नीसवा मुकाबला जो खेला जाएगा कॉलकाता नाइट राइडर और संड राइजर हैदराबाद के बीच में बता दू मेरे बाई हैदराबाद बैक टू बैक हारने के बाद अपना लास्ट मैच विन करी है और हरा के आ रही है मेरे बाई पञजाब किंग्स को वहीं बात करो कि कॉलकाता नाइट राइडर के बारे में तो लगाना घोरा उड़ा था लास्ट मैच में और आपको बता दू मेरे भाई कि लास्ट मैच में 28 रंचेज करा था और एक नंबर हराया था गुज्रार टाइटन उसको मेरे भाई तो यह मैच यह टक्कर का मिलेगा क्योंकि हधराबाद का जो कमजोर पॉइंट था बॉलिंग उसका परफॉर्म नहीं कर रहा था उसको माको जेम्सन भी वापस आ गया है साथ में राजन भूबनेश वर और मलिक ती चारो फास्ट पोलर अच्छा परफॉर्म कर रहा है मेरे भाई तो यह मैच कार्टे का ठककर का मिलेगा लेकिन कलकता के पास एक एडवांटेज है कि कलकता इडेन गार्ण में गेलेगी जो कलकता नाइट राइडर का होम ग्राउंड है तो उसको थोड़ा सा होम सपोर्ट मिलेगा मैच मेरे भाई कल खेला जाएगा टाइमिंग वही साथ साथ बजे का होगा मार्गेट में हमारे नाम से बहुत ज्यादा फेक चैनल बन गें मेरे भाई उसे बचने के लिए धमाका नंबर सेवें टू जीरो वन जीरो फाइड ट्रीपल जीरो सिक्स को जरूर से जरूर से जरूर सेफ कर लेना बतादू मैच कॉलकता और हैदराबा उसनल ने वहीं बात करओं के लाँ दस मेच के बारे में तो दस में से शात मैच Halal इच में तो चाइस प्रसंट के आज पास है मतलब को जूकता नहीं बारी परिति है agar पर्य गएक चैनल को हल चांसर रही है क्रुकता तो 40 विदि चांस रहते हैं हर 10 में से मेरे चार मैच विन करती है और 6 मैच जो है वो लॉस्ट करती है यह फिगर थोड़ा से बहुत खराब है कि कलगाता का परफॉर्मेंस दिविशले 3-4 साल से बहुत खड़ा हुआ है कलगाता का मेरे भाई सबसे वरा जो स्ट्रॉंग विक पॉइंट है मेरे भाई फास्ट गॉलिंग डिपार्टमेंट उसका बहुत ज्यादा कम दोर है पहले तेक उमेश यादव है जिनसे बिगेट नहीं निकल रहा है सुरुदू ठाकर 19 केकनौमी से रन देते हैं लोगी फर एह मुल्ला गुरुबाज करके प्लेयर है दो मैश में परफॉर्म किया था लास्ट मैश में वह भी फ्लॉप कर गया मेरे भाई तो यही और बागी मता दो मेरे भाई जो निटिश राना है इनका कैप्टेंसी बहुत एवरेज है एवरेज कैप्टेंसी कर रहा है प्रेसर बहुत जाता ले रहा है जिसके बज़े से दो मैश में फ्लॉप हुआ है लास्ट मैश में अर्टिस की उन्जाना चारीश के आस्पास रन बनाया था बागी इनका कैप्टेंसी काफी एवरेज है टीम का स्पिन डिपार्टमेंट बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है और फॉर इस टीम का सबसे विक पॉइंट है अंद्रे रसल जो की खेल रहे है ना बैटिंग कर रहे है ना बालिंग कर रहे हो सकता है कि अधरे रसल के जहा पर इस मैच में लिटों दास को खिला जा सकता है जो की वाफसी कर गये है लेकिन वहीं बात करोगे हैधरावाद के बारे में तो हैधरावाद जो है पूरे IPL की सबसे flop टीम अभी तक रह चुकी है फिछले तीन साल में मार्थ 20 मैच मैच विन करती है हर 10 में से 2 मैच विन करती है मेरे बाई और आज मैच लोस करती है बात करूँ है मेरे बाई तो इस यही थो फ्लैयर में य भाजी टीम में नहीं बास टीम के पास कोई स्कुन नहीं है तो मैदे में चलते चलते नहीं चलते हैं ठीम का पूरा का पूरा सुन्दर पे टिका हुआ है और सुन्दर के अलाबा वाशिंग्टन सुन्दर के अलाबाश टीम के पास कोई स्पिनर नहीं है टीम के पास quality fast baller है जो अच्छा perform किया है last match में मेरे बाई दो मैच में वह भी flop रहा था एक मैच में performance किया है वो बॉलिंग लिस्ट में मेरे बाई टीन नट्राजन का नाम है उसके उम्रान मलिक का नाम है मेरे बाई माको जैमसन का नाम है और भुबनेश्वर कुमार का नाम यह चारो मेरे ब्रैंडेड फास्ट बॉलर है यह टीम भी defend पेच्छा करती है चेच पर सफर करती है लास्ट मैच में भी देखा हुआ कि चेच करते भी 90 पैसे भाव ले आया था फिर मुश्किल से उसको मैच को निकाला गया मिले बाई अभी बास्त करोगे पिछ रिपोर्ट के बारे में तो कॉलकाता का जो पिछ एक बैटिंग पैर नहीं मिलता है मेरे भाई और बता दू आपको कि इस पिछ पे लास्ट के अवर्स में बहुत अलगते अठारा उनिस और बीस यह तीन अवर में बहुत देखने को मिलता है 165 का इवरेज स्कोर है इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे अगर इवरेज कहतना स्कोर बनता है तो पहले फर्स इनिंग के अगर बास की जाए तो छे अवर में 43 रन बनता है 10 अवर में 73 अवर में में ज्यादा लगता है और लास्ट में जाके 20 में वह वो टीम कोलैप्स कर जाती 120 के असपास बनता है 20 हवर में अब बात करोंगे मिरे बरें वेन्यू स्टार्ट के बारेमें तो उस्से पहले बतादूँ कि इस वेन्यू पे जो लास्ट चार मैशिश खेलेगा हैं। इसमें मेरे भाई 204 रन लगा उसके पहले 274 लगा उसके पहले 184 लगा उसके पहले 177 रन लगा इन शहीं 2017 के प्लस का यह श् muốn निकल के आ रहा है 5 factor मेंच का बात करोगे decent form के बारे में तो Kolkata अपना दो match back to back win करके आ रही है मेरे बाई उससे पहले मेरे बाई एक match loss कर रहा है है तो back to back 3 match हरने के बाद एक match win कर रहा है इस चीज को ध्यान में रखिएगा और बता दू मेरे बाई कि जो Kolkata का ground है मेरे बाई इस ground पर जिसका batsman perform करेगा वही team win करेगा मेरे बाई बाई बालिंग का उतना कुछ खास नहीं है ground छोटा है हर बॉलर पिटा जाता है बात करोगे playing 11 के बारे में तो playing 11 में आपको गुरवाज जेशन रोय जोनों इसको एक पिर दिख सकता है और as a finisher मेरे बाई शरदू ठागुर को दिया गया है जिम्मेदारी और सुर्लील नराय स्पिंबॉलर के ज़र पर दिखेंगे बाकि मेरे बाई बेंग का टेस अइयर दिखेंगे जो कि इन प्लैक प्लेयर के तौर पे खिलते हैं लास्ट में 13 रन बनाया था पर्स पर्लिंग डिपार्टमें लुकी फर्गुशन दिखेंगे उमेश यादद दिखेंगे और बकुटू चकरवर्ते दिखेंगे बात करो के हैसरावास के बारे में तो मैंक अगर बार ओपनी करने आएगा है एरु बूक्स के साथ जो तीनों के तीनों मैक में भी अगरे में बात करेंगे तो पर्स पर्फॉर्म नहीं कर रहा है और फिनीशर दोनों के बास राम भरो सही है लेकिन इसके बास पास एक स्वडूदू ठाकूर है जो लास्में हिटिंग कर सकते हैं इस चीज को द्यानमरत किया यह वीडियो चल्वाइब कर लेना और चली ग्राम गुरूप पर भोलो करना नहीं भूलिएगा टेलिग्राम गुरूप के लिंग वीडियो की डिस्क्रिप्शन मोक्स में जाके लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन हो जाना मेरे और धमाका नंबर 720105006 को जरूर से जरूर से जरूर सेफ कर लेना चलिए आरा नमाद है जाए महाकाल